हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब। तो आज मैं लेके आया हूं आपके लिए जबरदस्त वीडियो। तो गाइस आज मैं आपको बताऊंगा कि टीम इंडिया के जो स्टार प्लेयर हैं वो डोमेस्टिक क्रिकेट से कैसे निकले हैं, उन्होंने कौन-कौन सी ट्रॉफियां खेली हैं, कहां-कहां उन्हें स्ट्रगल करना पड़ा है। तो ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा मोटिवेशन वाली होने वाली है, तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। I am sure कि आपको बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलेगा। तो गाइस अगर आप भी सबके फैन हैं, अगर आप भी एक बढ़िया क्रिकेटर बनना चाहते हो तो इस वीडियो को लाइक जरूर कर दें। तो गाइस सबसे पहले बात कर लेते हैं Rohit sharma की। तो गाइस Rohit sharma टीम इंडिया के स्टार प्लेयर हैं और स्टार ओपनर हैं। तो गाइस वो इतने बड़े प्लेयर कैसे बने, डोमेस्टिक क्रिकेट में उन्होंने कैसे खेला। तो गाइस Rohit sharma एक गरीब फैमिली से बिलोंग करते थे। उनके पिताजी की इतनी ज्यादा इनकम नहीं थी कि वो उन्हें एकेडमी में एडमिशन करवा पाए। उनके चाचा जी ने थोड़े बहुत पैसे जोड़कर उन्हें एकेडमी ज्वाइन करवाई। तो गाइस एकेडमी में भी उन्हें क्रिकेट इक्विपमेंट खरीदने की बहुत ज्यादा दिक्कत आती थी, तो वो अपने दोस्त से क्रिकेट इक्विपमेंट लेकर उनसे खेलते। तो गाइस इतनी संघर्ष भरी कहानी थी। दोस्तों इसके बाद अंडर 12 में Rohit sharma ने ट्रायल दिया और उसमें वो सेलेक्ट हो गए और उसके बाद वो अंडर 12 की टीम में खेलने लगे नागपुर की तरफ से। तो गाइस इसके बाद Rohit sharma डोमेस्टिक क्रिकेट खेलते रहे। 2005 में उन्होंने देवधर ट्रॉफी खेली और इसके बाद रणजी ट्रॉफी खेली जिसमें उन्होंने 13 शतक लगाया रणजी ट्रॉफी में। उसके बाद तो वो टीम इंडिया के लिए चुने गए और इसके बाद वो ओपनर बने और आज आप देख सकते हो कि Rohit sharma कहां पर हैं। तो गाइस इसके बाद बात कर लेते हैं महेंद्र सिंह धोनी जी के बारे में। तो गाइस महेंद्र सिंह धोनी के संघर्ष के बारे में कौन नहीं जानता, लेकिन वो कैसे इंडिया टीम तक पहुंचे ये मैं आज आपको बताऊंगा। तो गाइस महेंद्र सिंह धोनी ने बहुत सारे ट्रायल दिए अपनी जिंदगी में, डिस्ट्रिक्ट लेवल पर, स्टेट लेवल पर, लेकिन कभी वो सिलेक्ट नहीं हो पाए या कभी वो रिजेक्ट हो जाते थे या कभी उन्हें कम ओवर खेलने को मिलते थे। तो गाइस इसके बाद 1999 में महेंद्र सिंह धोनी रणजी ट्रॉफी में सिलेक्ट हुए और उन्होंने एक पारी में 68 रन बनाए, लेकिन उन्होंने इस ट्रॉफी में 5 मैच खेले जिसमें 283 रन बनाए, फिर भी वो सिलेक्ट नहीं हो पाए आगे की ट्रॉफियों में। के बाद 2001 में दिलीप ट्रॉफी में उनका सिलेक्शन हो गया, लेकिन किसी वजह से वो ट्रॉफी नहीं खेल पाए। इसके बाद 2003 में महेंद्र सिंह धोनी बिहार की अंडर 19 टीम में सिलेक्ट हुए। इसके बाद महेंद्र सिंह धोनी का कैरियर चमकने लगा, वो सिलेक्टर की निगाह में आने लगे। इसके बाद उन्होंने इंडिया की ए टीम में चुने गए और उसके बाद वो जिम्बाब्वे खेलने गए, जिसके बाद वो इंडिया टीम में सेलेक्ट हो गए। तो गाइस अब बात कर लेते हैं टीम इंडिया के कैप्टन यानी कि Virat Kohli की। तो गाइस Virat Kohli का सफर भी इतना आसान नहीं रहा जितना कि आपको आज वो देखने में लगता है। तो गाइस दिल्ली के एक छोटे से घर में रहने वाले Virat Kohli ने भी बहुत सारे ट्रायल दिए हैं। पहली बार तो वो रणजी टीम में भी सिलेक्ट नहीं हुए थे दिल्ली की, और इसके बाद उन्होंने बहुत मेहनत की, जिसके बाद वो रणजी टीम में सेलेक्ट हुए, वहां पर अच्छा प्रदर्शन किया, जिसकी वजह से वो अंडर 19 में सेलेक्ट हुए और वहां पर तो इन्होंने बहुत ही अच्छी बैटिंग की, टीम इंडिया के कप्तान भी थे अंडर 19 के, तो वहां पे अंडर 19 वर्ल्ड कप जीता है, जिसके बाद टीम इंडिया में सेलेक्ट हुए और अपनी परफॉर्मेंस को और ज्यादा बेहतर करते रहे। तो गाइस अगर आप भी इंडियन क्रिकेट टीम के फैन हैं और Rohit sharma, महेंद्र सिंह धोनी और Virat Kohli के फैन हैं तो इस वीडियो को एक लाइक तो बनता है। तो गाइस आप किस प्लेयर के बारे में जानना चाहते हैं कि उनके स्टोरी कैसी रही इंडिया टीम तक खेलने की, तो वो भी कमेंट में जरूर लिखें। आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट में जरूर बताएं और वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन जरूर दबा दें ताकि आपको हमारे चैनल की हर नई अपडेट सबसे पहले मिलती रहे। धन्यवाद।